हमने छाया किस प्रकार बनती है इसे जाना। चलिए अब हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि छाया निर्माण की ये प्रक्रिया एक महत्वपूर्ण प्राकृतिक घटना ग्रहण में किस प्रकार विशेष भूमिका निभाती है। प्रकाश का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत सूर्य होता है। पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा करती है और चंद्रमा पृथ्वी की परिक्रमा करता है। यह सारे आकाशस्थ ग्रह भिन्न भिन्न कक्षाओं में भ्रमण करते हैं। इनके आकार भी भिन्न भिन्न होते हैं। साल के कुछ दिन ये सारे एक जगह पर और एक ही रेखा में आ जाते हैं। ये ठीक उसी परिस्थिति के समान है जो परिस्थिति हमने छाया निर्माण के समय देखी थी। इसमें तीन वस्तुएँ सम्मिलित है, एक प्रकाश स्रोत, एक है अवरोधक और एक है वो पटल जिस पर छाया निर्माण होती है। सूर्य यहाँ प्रकाश का स्रोत है, चंद्रमा अवरोधक या रुकावट के रूप में है। इससे हम सूर्य ग्रहण देख सकते हैं और जब पृथ्वी रुकावट के रूप में होती है तब हम चंद्रमा ग्रहण देखते हैं। सूर्य पृथ्वी से 100 गुना चौड़ा है, पृथ्वी चंद्रमा से तीन पूर्णांक सात दशमलव गुना चौड़ी है। फिर भी चंद्रमा पूरे सूर्य को घेर लेता है। ये किस प्रकार संभव हो पाता होगा? इसका कारण इन तीनों वस्तुओं के बीच की अनुपात युक्त दूरी है। चंद्रमा पृथ्वी के बहुत पास है। चंद्रमा लगभग 400 गुना पृथ्वी के पास है। चलिए हम इस सफेद लालटेन को सूर्य मान लेते हैं, इस छोटी गेंद को चंद्रमा और बड़ी गेंद को पृथ्वी मान लेते हैं। जब यह छोटी गेंद सूर्य और पृथ्वी के बीच में आती है तब हमें सूर्य ग्रहण दिखाई देता है। हम पृथ्वी पर दो भिन्न क्षेत्रों को देख सकते हैं। प्रच्छाया जहां पर गहरा अंधेरा है, ये वह स्थान है जहां से सूर्य ग्रहण के समय सूर्य बिल्कुल नहीं दिखता है। वह क्षेत्र जो उपछाया में है, ये वह स्थान है जहां से हमें अंशतः ग्रहण दिखाई देता है। चलिए अब हम चंद्रमा को पृथ्वी की एक ओर रखते हैं। यहाँ पर एक पटल भी रखेंगे ताकि हम प्रच्छाया और उपछाया को भी देख सकें। जब चंद्रमा प्रच्छाया के क्षेत्र में होता है तब पूर्ण चंद्रमा ग्रहण होता है। जब चंद्रमा उपछाया क्षेत्र में होता है तब अंशतः चंद्र ग्रहण होता है। चंद्रमा ग्रहण पूर्णिमा के दिन होता है और सूर्य ग्रहण अमावस के दिन होता है।
शून्य छाया दिवस। छाया का न होना भी बहुत सुंदर होता है। शून्य छाया दिवस यह घटना तब घटती है जब सूर्य ठीक हमारे सर के ऊपर होता है, जिसके कारण सममिति और ऊर्ध्वाधर वस्तुओं की छाया गायब हो जाती है। ये घटना वृत्तों के बीच स्थित स्थानों पर घटती है और ये घटना संपूर्ण वर्ष में सूर्य के दक्षिण उत्तर भ्रमण के कारण घटती है। यह साल में दो बार घटती है और यह जिन स्थानों पर घटती है वे स्थान धन तेईस दशमलव पाँच से ऋण तेईस दशमलव पाँच अक्षांश के बीच में थोड़ा उत्तर या थोड़ा दक्षिण की ओर स्थित होते हैं। जो लोग धन तेईस दशमलव पाँच से ऋण तेईस दशमलव पाँच डिग्री अक्षांश के बीच रहते हैं, सूर्य का झुकाव साल में दो बार उनकी अक्षांश के समान होता है। पहली बार उत्तरायण के समय और दूसरी बार दक्षिणायन के समय। इन दिनों में सूर्य दोपहर के समय ठीक सर पर ही होता है और ज़मीन पर किसी भी वस्तु की छाया नहीं बना पाता। यह बात तो स्पष्ट है कि यह शून्य छाया दिवस पृथ्वी के विभिन्न स्थानों पर भिन्न भिन्न होगा। इस दिन हमारी छाया ठीक हमारे नीचे होती है। यहाँ पर आप आयु का पुणे में शून्य छाया दिवस के समय ली गई कुछ तस्वीरें देख सकते हैं। आप भी एंड्रॉयड पर zero shadow day app download कर सकते हैं और इस बात की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं कि साल के किस दिन शून्य छाया दिवस होगा। सारांश, छाया निर्माण की ये प्रक्रिया एक महत्वपूर्ण प्राकृतिक घटना ग्रहण में किस प्रकार विशेष भूमिका निभाती है। सूर्य यहाँ प्रकाश का स्रोत है, चंद्रमा अवरोधक या रुकावट के रूप में है। इससे हम सूर्य ग्रहण देख सकते हैं। जब चंद्रमा प्रच्छाया के क्षेत्र में होता है तब पूर्ण चंद्रमा ग्रहण होता है। इन दिनों में सूर्य दोपहर के समय ठीक सर पर ही होता है और ज़मीन पर किसी भी वस्तु की छाया नहीं बना पाता। यह बात तो स्पष्ट है कि यह शून्य छाया दिवस पृथ्वी के विभिन्न स्थानों पर भिन्न भिन्न होगा। चुनौती स्वीकार करें। जब चंद्रमा हर महीने पृथ्वी की परिक्रमा करता है तब ग्रहण हर महीने क्यों नहीं होता है?